Hello friend, welcome to new video. मैं VickyBarthwal और आज बात करेंगे एक और इलेक्ट्रिक स्कूटी की, जो कि Hero Electric की है। Hero electric N Y X H X. ये एक हाई स्पीड इलेक्ट्रिक स्कूटी है। इस वीडियो में देखेंगे इसके प्राइस, सारे स्पेसिफिकेशन, साथ ही साथ फीचर्स, कितना माइलेज है, मतलब एक बार चार्ज करने में, सारी चीज़ें इस वीडियो में। वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है आपके भाई की कि प्लीज़ अगर चैनल में फर्स्ट टाइम आए हैं तो मेरे सपोर्ट के लिए रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दबा दें, जो कि एकदम फ्री है। साथ ही साथ वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक भी कर दें। मैं शोरूम की डिटेल डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप शोरूम से भी कांटेक्ट कर सकते हैं इस इलेक्ट्रिक स्कूटी के लिए या फिर किसी भी Hero Electric scooty की इन्फॉर्मेशन के लिए। बात करें इसके प्राइस की तो ये ड्यूल बैटरी है, इसका प्राइस जो है सतहत्तर हज़ार आठ सौ साठ रुपये है। इसमें बेसिकली दो बैटरी आती हैं और ये हाई स्पीड स्कूटी है, तो इसके लिए आपको हेलमेट साथ ही साथ लाइसेंस की ज़रूरत पड़ेगी और इसमें नंबर प्लेट भी ज़रूरत पड़ेगी, जो कि कंपनी आपको ही ये सारी चीज़ें फॉर्मेलिटीज़ पूरी करके देगी। इसके दो कलर ऑप्शन अवेलेबल है, एक है ब्लैक और एक है सिल्वर। ये जो सामने देख रहे हो आप, ब्लैक कलर है। ये बेसिकली एक लोडिंग पर्पज़ की स्कूटी है स्कूटी है। आप अगर सेल्स वगैरह का या फिर आप अगर स्विगी वगैरह किसी में भी जोमेटो वगैरह में काम करते हैं डिलीवरी बॉय का, तो इसमें आप आराम से वो अपना जो आपका डिलीवरी बॉय डिलीवरी का जो आपका बैग होता है वो आप पीछे रख सकते हैं। पीछे की सीट उठ जाती है और काफ़ी स्पेस बन जाता है। या फिर कोई आप सेल्स वगैरह कोई आप सामान वामान बेचते हो दुकानों में, तो भी ये काफ़ी पर्पसफुल स्कूटी है। ये मैम अभी आपको दिखा रही है किस तरीके से स्कूटी एक बड़ी ईजिली उठ जाती है। बात करें इसके स्पेसिफिकेशन की तो इसमें आपको फ्रंट में एलईडी हेडलाइट मिल जाती है, जिसका थ्रो काफ़ी अच्छा है, रात को काफ़ी विज़न है और इसकी जो टेल लाइट है वो भी एलईडी दे रखी है कंपनी ने। वहीं इंडिकेटर इसमें बल्ब इंडिकेटर दे रखे हैं और बॉडी जो है फाइव लेयर प्लास्टिक की है, जो काफ़ी अच्छी होती है। नॉर्मली सारी इलेक्ट्रिक स्कूटी इसी प्लेटफॉर्म इसी इसी प्लास्टिक प्लेटफॉर्म पे बनती है। फ्रंट में इलेक्ट्रिक की बैजिंग दे रखी है, स्टिकरिंग में थ्री डी नहीं है और हीरो की इलेक्ट्रिक की बैजिंग दे रखी है। वहीं पर ही ब्रेकिंग सिस्टम की बात करें तो इसमें कॉम्बी ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाता है और इसमें ड्रम ब्रेक है, डिस्क ब्रेक नहीं है, अलॉय दे रखे हैं और ट्यूबलेस टायर दे रखे हैं। फ्रंट में जो सस्पेंशन दे रखा है वो टेलीस्कोपिक है और रियर का जो शॉकर है वो ट्विन शॉक ऑब्जर्वर है। पावर की बात करें तो 600 वाट की पावर है और रेंज एक सौ पैंसठ किलोमीटर, मतलब एक बार चार्ज करने में एक सौ पैंसठ किलोमीटर आराम से स्कूटी चल जाती है। वहीं पर इसकी टॉप स्पीड जो है वो बयालीस किलोमीटर तक जाती है, इसीलिए ये हाई स्पीड स्कूटी है। चार्जिंग का जो टाइम है, टोटल टाइम, वो चार से पाँच घंटे लेती है ये एक बार चार्ज होने में। बैटरी कैपेसिटी तीन किलो वाट की है, लिथियम आयन बैटरी है। मोटर दे रखी है कंपनी ने इसमें वाटरप्रूफ BLDC motor दे रखी है और जो स्कूटी का वेट है वो है एटी सेवन के जी। वारंटी की बात करें तो बैटरी में तीन साल की वारंटी मिलती है और मोटर में भी। ग्राउंड क्लियरेंस स्कूटी की अच्छी खासी है, एक सौ चालीस एम एम की है। गांव वगैरह में भी आप इस स्कूटी को आराम से चला सकते हैं, ग्राउंड क्लियरेंस की कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी।
वहीं पर ही इसमें जो मीटर दे रखा है, ओडोमीटर डिजिटल है, वहीं स्पीडोमीटर भी डिजिटल मिल जाता है और लो बैटरी इंडिकेटर मिल जाता है। फीचर्स की बात करें तो इसमें रीजनरेटिव ब्रेकिंग सिस्टम मिलता है, मतलब जब आप ब्रेक मारते हैं तो आपकी स्कूटी जो होती है, जो बैटरी होती है वो, वो ऑटोमेटिकली थोड़ी थोड़ी चार्ज होती है। वहीं पर ही इसमें यूएसबी चार्जिंग का सॉकेट भी दे रखा है, जिससे आप अपनी मोबाइल वगैरह ईजिली चार्ज कर सकते हैं। फ्रंट में स्टोरेज स्पेस भी दे रखा है, जिसमें अपना मोबाइल वगैरह, पर्स वगैरह, वॉलेट वगैरह रख सकते हैं। फोल्डेबल सीट है जो मैंने आपको बताई दिया है, और इसकी जो पीछे ग्रैब रेल दे रखी है साइड से पकड़ने के लिए, और पिलियन बैठता है तो पिलियन के लिए फुट रेस्ट भी दे रखा है। काफ़ी हैवी ड्यूटी स्कूटी है। मैंने इस वीडियो में सारी चीज़ें इसकी डिस्क्राइब कर दी हैं जो भी इसके फीचर्स हैं। और भी अगर आप कुछ जानना चाहते हैं इस स्कूटी के बारे में या फिर किसी और स्कूटी या टू व्हीलर के बारे में, तो आप कमेंट कर दें वीडियो में, मैं उसके आंसर कर दूंगा। होप वीडियो आपको काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगी हो। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दें, और अभी तक अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर और हमेशा हेलमेट पहने जब भी आप टू व्हीलर चलाएँ, आपकी अपनी सेफ्टी के लिए। Thank you, bye bye.